नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज के वीडियो में हम क्लास फोर्थ हिंदी पाठ एक, मन के भोले भाले बादल कविता को पढ़ेंगे। कविता बहुत इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा ध्यान से देखें। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बच्चों, आप भी मेरे साथ साथ रिपीट करना ताकि आपको पोयम बहुत जल्दी फटाफट से याद हो जाए। झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। कैसे बादलों के बारे में बात हो रही है बच्चों? काले बादल के बारे में। और इनके बाल कैसे होते हैं? एकदम झब्बर झब्बर है। अब आप सोचोगे कि इनके बाल तो होते ही नहीं है। तो बच्चों, बादलों को इंसान की तरह बताया गया है। तो इनके बालों को बताया एकदम काले काले झब्बर बालों वाले हैं और इनके गाल कैसे एकदम गुब्बारे की तरह। गुब्बारा कैसे एकदम फूला हुआ होता है, उसी तरह से बताया है कि इनके गाल कैसे गुब्बारों की तरह। लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। जब बारिश का मौसम होता है तब काले काले बादल आते हैं। तो आपने कभी आसमान में देखा होगा, एकदम ऐसा लगता है कि जैसे वो दौड़ लगा रहे हैं। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। अब देखो कैसे कैसे बादलों की बात हो रही है, वापस पढ़ो। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, जैसे जोकर तोंद फुलाता है उसकी तरह बताया कि कुछ बादल कैसे एकदम तोंद फुलाए। कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ हाथ, कुछ जो बादल है उनकी एकदम जैसे हाथी होते हैं उनकी सूंड की तरह है। कुछ ऊंटों से कुबड़ वाले। अब यहाँ पे फोटो में देखो ये बादल है, उसको कैसा बताया है, ऊँट की तरह। तो यहाँ पे ऊँट की आप कुबड़ देख सकते हो। और कुछ परियों से पंख लगाए, और यहाँ पे ये एक बादल है जो कैसा है, परियों की तरह है। आपस में टकराते रह रहे शेरों से मतवाले बादल। अब जैसे शेर आपस में भिड़ते हैं उसी तरह से काले बादल आपस में भिड़ते हैं और गड़गड़ की आवाज आती है। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रहकर करते शैतानी, कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर बरसाते पानी। तो कुछ तो बादल कैसे लगते एकदम तूफानी। तूफानी बादल कैसे होते हैं बच्चों कि जब बहुत ज्यादा आंधी तूफान आने वाली होती है तो तुम कैसे काला काला हो जाता है, वैसा है। और कुछ क्या करते हैं, शैतानी करते हैं, और कुछ अपने थैलों से चुपके चुपके झरझर पानी बरसाते हैं। नहीं किसी के सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। तो बादलों को कितना भी कह दो कि बरसो या मत बरसो, वो किसी की नहीं सुनते, वो अपने हिसाब से चलते जाते हैं। अब यहाँ पे बात हो रही है ढोलक ढोल बजाते बादल। तो जब बादल आपस में चलते हैं और कैसे गड़गड़ की आवाज आती है, तो यहाँ पर ढोलक ढोल बजाते बादल। रह रहकर छत पर आ जाते, फिर चुपके ऊपर उड़ जाते। कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते। कभी कभी क्या होता है कि अगर हम छत पे जाके देखें तो एकदम पूरा पूरा जो हमारा जो क्लाउड होता है, आसमान होता है, एकदम बादलों से घिरा होता है, और कभी कभी बादल उड़ जाते हैं। कभी कभी जिद्दी बन करके, बाढ़ नदी नालों में लाते। कभी कभी इन बादलों से इतनी ज़्यादा बारिश होती है कि नदी नालों में क्या आ जाती है? बाढ़ आ जाती है। फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले भाले बादल। कुछ भी हो जाओ, ये बादल हमको लगते बहुत अच्छे हैं, मन के भोले भाले बादल। और ये कविता किसने लिखी है? कल्पनाथ सिंह ने। तो बच्चों, आज के वीडियो में हमने मन के भोले भाले बादल कविता पढ़ी है। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.